नमस्कार दोस्तों, अभी इस video में प्रश्न वाली तीन पॉइंट तीन NCERT maths कक्षा बारह का सॉल्यूशन देख रहे हैं। यहाँ पर अभी हम question नंबर सात से आगे का हल करेंगे। एक से छः तक का हम पार्ट फर्स्ट में कर चुके हैं। यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन में आपको सममित आव्यूह और विषम आव्यूह विष, विषम सममित आव्यूह के बारे में पूछा गया है। ये चेक करना है, ऐसा पूछा गया है। तो आपका सममित आव्यूह कौन सा होता है दोस्तों? किसी आव्यूह का यदि आप ट्रांसपोज लें और वापस वो ए ही आ जाए, ए का ट्रांसपोज लिया और वापस वो खुद मिल जाए, ठीक है, तो वो होता है आपका सममित आव्यूह। और आपने ट्रांसपोज लिया यानी परिवर्त लिया और वो माइनस ए के इक्वल टू आ जाए, यानी उस आव्यूह के माइनस के बराबर आ जाए, तो वो आपका विषम सममित आव्यूह कहलाता है। चलिए इस फर्स्ट की जांच करते हैं। तो ए का ट्रांसपोज आपका कैसे लिया जाएगा? ट्रांसपोज को बिल्कुल सिंपल तरीके से मैं आपको बताना चाहूँगा, आप एक तरीके से सीख लो। ट्रांसपोज का मतलब क्या होता है? आपके रो एंड कॉलम को आपस में एक्सचेंज करना। तो यहाँ पर आपका जो फर्स्ट कॉलम है इसको फर्स्ट रो बना दो, तो फर्स्ट कॉलम का फर्स्ट एलिमेंट वन है, बीच का माइनस वन और लास्ट का आपका फाइव है। तो ऐसे समझ के ही लिखना है। ओके, ऐसा नहीं हो कि आपका ये पाँच है जो यहाँ आ जाए माइनस एक और ये एक लास्ट में चला जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके लिए इस, इस तरह से आपको समझिए कि इसका पहला, बीच का, इसका लास्ट का, ऐसे। अब देखिए सेकंड कॉलम सेकंड रो, तो इसका पहला माइनस वन, इसका बीच का और इसका आपका लास्ट का। Similarly third column third row, तो फाइव वन थ्री। ओके, अब दोनों की तुलना करो। यहाँ पे minus one minus one five minus one two one five one three, तो ये आपका एक्चुअल में क्या है, ए ही है। अर्थात ए का ट्रांसपोज बराबर ए, इसीलिए ये क्या है आपका सममित आव्यूह है। ओके, काम हो गया। अब बात कर लेते हैं दोस्तों अपने इसके सेकंड भाग की। इसमें देखिए आप ए का ट्रांसपोज निकालो, करना क्या है आपका first column first row zero minus one one, second column second row, third column third row, ठीक है, अब देखो ए डैश को देखो, ए का ट्रांसपोज को देखो और ए को देखो, दोनों सेम है नहीं है, लेकिन इससे माइनस साइन बाहर लेके देखो। माइनस साइन बाहर लेने की दोस्तों खास बात क्या होती है, आपके यह कॉन्सेप्ट हर जगह काम आएगा। माइनस साइन बाहर आने पर अंदर जो माइनस होता है वो प्लस बन जाता है, जो प्लस का होता है वो माइनस का बन जाता है, यानी सबके चिन्ह चेंज हो जाते हैं। तो माइनस साइन बाहर लिया तो जीरो तो जीरो ही रहेगा, ये माइनस का है प्लस का हो गया, ये प्लस का है माइनस का हो गया, ये आपका प्लस का है माइनस का हो गया, जीरो जीरो ही रहेगा, ये आपका माइनस का है प्लस का हो गया, ये आपका माइनस का है प्लस का हो गया, ये प्लस का है माइनस का हो गया, जीरो जीरो रहेगा। अब ध्यान से देखो, zero one minus one, minus one zero one, minus one minus one zero, यानी ये आपका क्या है मैट्रिक्स दोस्तों, ए ही है, लेकिन बाहर क्या है, माइनस साइन है। तो ये यहाँ पर आपके पास क्या मिला है, ए का ट्रांसपोज बराबर माइनस ए, तो ये क्या है आपका विषम सममित आव्यूह है। ओके, तो इस प्रकार से जो आप चुटकियों में पता लगा सकते हैं कि किस प्रकार से सममित विसममित होता है। अगला question, question नंबर आठ, बहुत आसान question है। यहाँ पर आपको ए मैट्रिक्स दे रखा है। ए मैट्रिक्स के लिए आपको चेक करना है कि ए प्लस ए का ट्रांसपोज एक सममित मैट्रिक्स है, जबकि ए माइनस ए का ट्रांसपोज एक विषम सममित मैट्रिक्स है। तो इसके लिए करेंगे क्या, बिल्कुल सिंपल है, ये निकाल लो। तो ए का ट्रांसपोज निकालो पहले, तो ए का ट्रांसपोज आपके पास क्या आता है, यहाँ पे फर्स्ट कॉलम को फर्स्ट रो बना दो, तो इसका फर्स्ट, इसका second, second column second row, तो फाइव सेवन। अब क्या करो दोस्तों, ए प्लस ए का ट्रांसपोज निकाल लो, तो यहाँ पे one five six seven plus one six five seven. इस फर्स्ट रो को फर्स्ट रो के साथ पहले ऐड करते हैं, तो इसका फर्स्ट, इसका फर्स्ट ऐड होगा वन प्लस वन, इसका सेकंड, इसका सेकंड ऐड होगा तो five plus six. Okay, first first add होके कहाँ आएगा, first position, second second add होके कहाँ आएगा, सेकंड पोजीशन पर। ठीक इसी प्रकार से six plus five, seven plus आपका सेवन, ये आ जाता है दोस्तों आपका टू। ठीक है, ये कितना आ गया आपका ग्यारह, ये कितना आ गया ग्यारह, ये कितना आ गया दोस्तों आपका चौदह। इसको हमने x मान लिया, क्या किया, माना ये क्या है आपका x, एक नया मैट्रिक्स मान लिया, या इसको यह रखना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन मान लो आपके लिए अच्छा रहेगा। अब इसका क्या निकालो दोस्तों, ट्रांसपोज निकालो। ट्रांसपोज में क्या करेंगे, फर्स्ट कॉलम का फर्स्ट रो, तो फर्स्ट कॉलम का फर्स्ट एलिमेंट दो है, सेकंड क्या है आपका ग्यारह। सेकंड कॉलम सेकंड रो, इसका फर्स्ट कौन है ग्यारह, सेकंड एलिमेंट कौन है चौदह। अब ध्यान से देखो, ये एक्चुअल में क्या है आपका, ये एक्चुअल में आपका क्या है, एक्स ही है, यानी यहाँ पर एक्स का ट्रांसपोज बराबर एक्स, अर्थात एक्स यहाँ पर आपका क्या है ए प्लस ए डैश, और इसका ट्रांसपोज बराबर ए प्लस ए डैश, तो ये क्या हो गया आपका सममित, सममित है या हाँ एक सममित है, ओके, बस एक सममित अवयव है, यही करना है, बस प्रूव हो गया। ओके, कैसे, यहाँ से एक्स डैश बराबर, यानी एक्स का डैश, सॉरी डैश नहीं होता, ये ट्रांसपोज होता है, इसको ट्रांसपोज बोला जाता है। एक्स का ट्रांसपोज बराबर एक्स, यानी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज बराबर मैट्रिक्स खुद आ जाए तो वो आपका सममित होता है। अब देखो यहाँ पे ए माइनस ए का ट्रांसपोज निकालना है, तो ये ए माइनस ए का ट्रांसपोज, ए क्या पड़ा है माइनस ए का ट्रांसपोज, ये रहा ए का ट्रांसपोज वन सिक्स फाइव सेवन, कितना आता दोस्तों आपके पास ये वन माइनस वन आपका zero, five minus six minus one, six minus five one, seven minus seven आपका ज़ीरो। इसको क्या मान लो एक्स, तो एक्स का ट्रांसपोज करो, देखो फर्स्ट रो का first column, okay first row का फर्स्ट कॉलम, सेकंड रो का सेकंड कॉलम, ये आ गया। अब चेक करो कि ये एक्स के समान है या नहीं, नहीं है, zero one minus one zero अलग है, लेकिन इससे माइनस साइन बाहर लो। माइनस साइन बाहर लेने की खास बात क्या होगी, यहाँ पर चिन्ह बदल जाएगा, जीरो जीरो रहेगा, ये प्लस का है माइनस का हो गया, ये माइनस का है प्लस का हो गया, जीरो जीरो रहेगा। अब ध्यान से देखो ये आपका क्या है, एक्स है या नहीं, लेकिन बाहर माइनस साइन पड़ा है। एक्स क्या है यहाँ पर, ए माइनस ए का डैश है, ए माइनस ए का ट्रांसपोज है सॉरी, बराबर ए माइनस ए का ट्रांसपोज माइनस का, ओके, तो अर्थात ये आपका यह ए ट्रांसपोज बराबर माइनस ए से एक ए ट्रांसपोज, यह ए ट्रांसपोज बराबर माइनस ए के रूप का है, तो विषम सममित आव्यूह है, या यहाँ पे सीधा लिख दो कि यह आपका एक विषम सममित आव्यूह, अर्थात ये एक विषम सममित आव्यूह है, क्योंकि यहाँ पे आपने प्रूव कर दिया कि इसका ट्रांसपोज लेने पर इसके माइनस साइन के साथ आता है। अब देखिए अगला क्वेश्चन चुटकियों में हल होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपको ए दे रखा है, ए का transpose plus A one by two, A minus A का ट्रांसपोज वन बाई टू ज्ञात करना है। तो देखिए इसका ट्रांसपोज निकाल लेते हैं, तो क्या आएगा आपका, फर्स्ट कॉलम फर्स्ट रो, तो zero minus A minus B, second column second row, third column third row. देखिए ज्ञात कर लेते हैं ए प्लस ए का ट्रांसपोज, तो देखिए इसका फर्स्ट, इसका फर्स्ट ज़ीरो, ए प्लस का है, ये माइनस का है ज़ीरो, ये आपका ज़ीरो, ये आपका माइनस का, ये प्लस का zero, zero plus zero zero, ये माइनस का प्लस का ज़ीरो, ये माइनस का प्लस का ज़ीरो, ये माइनस का प्लस का ज़ीरो ज़ीरो, और इसको किससे गुणा करना है, वन बाई टू से। तो वन बाई टू से गुणा करने पर आपका क्या आएगा, ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। ज़ीरो को किसी भी संख्या से गुणा करने पर आपका क्या आता है दोस्तों, ज़ीरो ज़ीरो ही आता है। तो ये तो हो गया, ठीक है। अब इसकी बात कर लेते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपका वन बाई टू गुणा ए माइनस ए ट्रांसपोज की। तो देखिए अब क्या हो रहा है, इसके साथ आपका माइनस का गुणा होके इसके साथ ऐड होगा। चलिए ऐड करते हैं, तो यहाँ पे जीरो जीरो, तो जीरो प्लस जीरो जीरो होगा। ये ए है, माइनस का इसके साथ देखिए गुणा होगा, इसका अर्थ क्या होगा, यहाँ माइनस गुणा माइनस आपका गणित का क्या होता है, प्लस होता है, और इसके विपरीत माइनस गुणा प्लस आपका माइनस होता है। यानी यहाँ जो माइन प्लस का है वो इसके साथ ऐड होते समय माइनस का हो जाएगा, और जो माइनस का वो प्लस का हो जाएगा। तो ये माइनस का है प्लस का, तो ए प्लस ए आपका टू ए, ये माइनस का है तो प्लस का हो जाएगा, बी प्लस बी आपका टू बी, और ये प्लस का माइनस का हो जाएगा minus A minus A minus two A, zero plus zero, और आ, ये सी आपका प्लस का है और ये माइनस का है, तो माइनस साइन से देखिए यहाँ पर डैश गुणा हो क्या रहा तो प्लस हो जाएगा, सी प्लस सी आपका टू सी, और ये minus B minus B minus two B, और सी माइनस सी आपका माइनस टू सी, और ये आपका ज़ीरो। वन बाई टू के अंदर गुणा करते हैं तो आपका टू कैंसिल हो जाएगा, क्या आ गया बराबर आपका, ध्यान से देखो, zero A B minus A zero C minus B C बराबर आपका ए आ गया। ओके, तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि हमने ये ज्ञात किया। यदि एक साथ आप इस प्रकार से नहीं कर सकते तो पहले इसको अलग लिखिए, इसको अलग लिखिए, फिर माइनस साइन के अंदर गुणा करके पूरा अलग अलग प्रोसेस भी कर सकते हैं। क्योंकि ये छोटा सा क्वेश्चन था तो मैंने आपको सारा एक जगह ही करा दिया, लेकिन एग्जाम में ध्यान क्या रखना है कि यहाँ पे पूरा आपको अलग अलग करके ही हल करना है।